सो, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज अपन इस वीडियो में बात करने वाले हैं group two sub group four की Exam के बारे में कि कौन-कौन अपेयर हो सकता है उस Exam में, क्योंकि वो Exam आपकी Re-Exam होने वाली है। तो आज को आज मैं आपको इस वीडियो में सब कुछ बताने वाला हूँ कि कौन-कौन group2 sub group4 की Exam दे सकता है। तो उससे पहले जो लोग चैनल पर नहीं आए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको ऐसे लेटेस्ट अपडेट्स मिलती रहेगी। तो चलिए आज का वीडियो यहीं शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि लास्ट ईयर आपकी group2 sub group4 की Exam निकली थी, उसमें लगभग ढाई सौ पद समथिंग थे, जिसकी Exam आपकी जनवरी 2021 में विधिवत तरीके से आपकी स-, मतलब हो गई थी, ठीक है। फिर उसमें Exam में काफी समय से उसका रिजल्ट ना आना ये घोटाले को प्रतीत कर रहा था। फिर उसका देखा गया देखा गया उसके बाद ऐसे करते सरकार ने हमारी तीन Exam आपकी कैंसिल कर दी, क्योंकि उसमें घोटाले का सामना हुआ था, इसलिए उनने तीन Exam कैंसिल कर दी। उनमें से आपकी एक group2 sub group4 की Exam भी थी, ठीक है। तो वो थी जो Exam, उसमें लगभग आपके दो से ढाई लाख आपके form भराए थे और बच्चे कितने अपेयर हुए थे, बच्चे मात्र आपके साठ हजार बच्चों ने उसमें Exam दिया था। group2 subgroup4 की Exam की बात कर रहा हूं मैं, जो जनवरी 2021 में हुई है, जो कैंसिल हो चुकी है, उसमें मात्र साठ हजार बच्चों ने Exam दिया था, ठीक है। बात करते हैं आगे, तो ये बच्चे कौन-कौन अपेयर हो सकते हैं इस Exam में। तो इस Exam में सबसे पहले बता देता हूं, इसमें नया बच्चा कोई भी अपेयर नहीं हो सकता, क्योंकि इसके कोई form नहीं निकलेंगे, ठीक है। इसके डायरेक्ट आपके admit card आएंगे, ठीक है। ये तो हो गया पहला। दूसरी बात करते हैं और कौन बच्चे नहीं दे सकते, वो बच्चे नहीं दे सकते जो Exam में अब्सेंट थे, ठीक है। ये बहुत अच्छे से याद रखना, जो बच्चे Exam में अब्सेंट थे वो Exam नहीं दे सकते, उनके admit card नहीं आएंगे। यदि आप डाउनलोड करके भी देखोगे तो आपका एरर बताएगा। ये चीज मैंने तीन से चार लोगों से पता करके आपको कंफर्म करके बता रहा हूं, क्योंकि पिछली, अ, पिछले सालों भी आपकी कोई ना कोई Exam जो कैंसिल हुई थी, उसकी जब, अ, Re-Exam हुई तो उसमें सेम यही फंडा था कि जो बच्चे अब्सेंट है उनके admit card नहीं आए थे। और मैं ऐसे उनसे मिल के आया हूं और बात भी करी है, जिन्होंने मुझे बताया कि मेरा, मेरा भी एक बार ऐसा हुआ था Exam कैंसिल का, बट मैं उस Exam में अब्सेंट था, बट जब Re-Exam हुई और जब मैंने admit card डाउनलोड करा तो वो admit card डाउनलोड नहीं हो रहा था। बस जो बच्चे प्रेजेंट थे, मान के चलिए साठ हजार बच्चे इसमें अपेयर हुए हैं, तो वो साठ हजार बच्चों का ही आपका admit card आएगा group2 subgroup4 का, जो कि आपकी दिसंबर में होने वाली है। तो ये बात आप ध्यान रखिएगा। तो जो बच्चे अपेयर हुए थे उन्हीं का Exam होगा बस, और जो बच्चे अब्सेंट थे उनका Exam नहीं होगा। ये आपको एक जानकारी देनी थी, क्योंकि बहुत से लोग कंफ्यूज हो रहे हैं और बहुत से लोगों के मैसेज भी आ रहे थे, Comment भी आ रहे थे कि सर हम तो अब्सेंट थे तो हम Exam दे पाएंगे कि नहीं दे पाएंगे। तो मैंने आज इस वीडियो में आपको क्लियर कर दिया बहुत अच्छे से। और आपका जो Exam है group2 subgroup4 का, वो आपका दिसंबर में होने वाला है, तो अच्छे से पढ़ाई करके रखिए, क्योंकि, अ, साठ हजार बच्चों का Exam होने वाला है इस बार। तो I hope आपको चीजें समझ में आई होगी। चीजें समझ में आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा Share कर दीजिए। तो चलिए नए वीडियो मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।